नमस्कार, आप देख रहे हैं Samay Sakshya, मैं प्रीति रावत आपके साथ। पिछले वर्ष कोरोना काल में जिस प्रकार से पूरे विश्व भर की, देश भर की रफ्तार रुक गई थी, ऐसे में जो है इस वर्ष 2021 में फिर से कोरोना की जो है दूसरी लहर ने आतंक मचा रखा है। जो यह लहर है और ख़तरनाक होती जा रही है। इसी को देखते हुए जो है अन्य सभी विभाग जो है सचेत यहाँ पर होते नज़र आ रहे हैं। ऐसे में क्या कुछ विभागों की तैयारियाँ हैं, इसी संबंध में हमारे साथ आज बातचीत के लिए मौजूद है RTO के प्रवर्तन अधिकारी संदीप सैनी। तो बहुत बहुत स्वागत है सर आपका Samay Sakshya में।
Thank you.
सबसे पहले तो हम यही जानना चाहेंगे जिस प्रकार से वाहनों में जो है सोशल डिस्टेंसिंग एक बड़ा काम है, बड़ी कार्रवाई करनी होती है, कई बार देखा जाता है कि नहीं हो पाता है, वो थोड़ा कठिन यह काम है, किस प्रकार से कदम आप उठाएंगे वाहनों में सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर?
इसमें हमारे जितने भी प्रवर्तन अधिकारी हैं हमारे देहरादून संभाग के, हमारे ऋषिकेश, देहरादून, विकासनगर, हरिद्वार और रुड़की में सभी को निर्देशित कर दिया गया है कि कोविड के नियम पालन करवाएं और राज्य सरकार द्वारा जो एसओपी इस संबंध में जारी की गई है उसको फॉलो करवाएं। और एक मुहिम हमारे विकासनगर एआरटीओ ने चलाई है इसमें कि अगर मास्क नहीं तो सीट नहीं, तो इसको भी फॉलो करवाएं और ओवरलोडिंग पे थोड़ा ध्यान दें जिससे सोशल डिस्टेंसिंग का जो है पालन किया जा सके।
बात करें वाहनों की तो 31 मार्च के बाद कितने वाहन जो है स्क्रैप में रखे गए, क्योंकि भारत सरकार के आदेश अनुसार जो है स्क्रैप में वाहनों को रखा जाएगा।
अभी भारत सरकार द्वारा जो पॉलिसी जारी हुई है उसमें 31 मार्च के बाद जो स्क्रैप करने हैं व्हीकल्स, उनका डाटा अभी निकाला जा रहा है कि टोटल कितनी गाड़ियां हैं, क्योंकि कुछ गाड़ियां उसमें ऐसी हैं जो ऑलरेडी कैंसिल हो चुका है जिनका रजिस्ट्रेशन, और भारत सरकार की जब क्लियर हमारे पास पॉलिसी गाइडलाइंस आ जाएंगी उसके अनुसार ही कार्रवाई की जाएगी आगे की।
आ, एक क्वेश्चन मैं यहाँ पे आपसे पूछना चाहूँगी, RTO में ज़्यादातर देखा जाए तो दलालों की भारी संख्या कभी कभार यहाँ पे देखने को मिल जाती है, इस संबंध में क्या कहेंगे?
आप इस समय ऑफिस में हैं, आप देख सकते हैं लोग स्वयं अपना काम करवा रहे हैं यहाँ पर आके। अब हमारा लगभग सभी सर्विसेज जो हैं डिजिटाइज हो चुकी हैं, ऑनलाइन हो चुकी हैं, और अगर आप देखें तो हमारे ऑफिस में सभी लोग अपना काम करवा रहे हैं, प्रेरित भी किया जा रहा है। आके लोग हमारे को डिपार्टमेंट में जो भी ऑफिसर हैं उनको thank you करते हैं कि आपने ऑनलाइन करवा दिया। और एक नई चीज़ होने जा रही है जिसमें फेसलेस सिस्टम हो जाएगा, जो आधार बेस्ड गवर्नमेंट ने सर्विसेज को लागू करने के लिए कहा है कि उनका वेरिफिकेशन आधार बेस्ड हो जाएगा, तो आपको आने की भी ज़रूरत नहीं होगी। जैसे हमारे लर्निंग लाइसेंस में इस समय हम स्क्रूटनी करते हैं डॉक्यूमेंट्स को, इस समय आना पड़ता है डॉक्यूमेंट्स लेके, फेसलेस सिस्टम में आने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो एक ही बहुत बड़ा कदम आने वाले समय में होने वाला है।
तो कहीं ना कहीं से जो है दलालों पर जो है काफ़ी इसमें कार्रवाई, बड़ी कार्रवाई की जा रही है। इस प्रकार से लोग
बिल्कुल, बाहरी व्यक्तियों के लिए कोई भी पॉइंट नहीं छोड़ना चाहिए और हमारे राज्य सरकार और हमारे सचिव साहब की तरफ से स्पष्ट गाइडलाइन है कि आप जितना लोगों को प्रेरित करें और उनको सुविधा दें कि किस तरीके से वो ऑनलाइन सेवाओं को यूज़ कर सकें, उसके लिए सभी प्रयासरत हैं इसमें।
कोविड की तरफ आते हुए हम फिर से कहेंगे कि कोरोना काल में पिछले साल जिस वर्ष से RTO परिसर भी काफ़ी सचेत रहा था, ऐसे में अगर फिर से केसेस ज़्यादा बढ़ते हैं या और आक्रामक यह कोविड लहर होती है तो कैसे RTO का संचालन होगा?
इसमें अभी जैसे मैंने आपको बताया अभी जैसे हमने बहुत सारी सर्विसेज जो है ऑनलाइन कर दी हैं, तो फुटफॉल लोगों का सिर्फ एप्लीकेशन मात्र के लिए जो पहले हुआ करता था वो बिल्कुल कम हो गया है। तो अभी लोग बाहर से कहीं से भी अपने घर बैठ के भी ऑनलाइन सुविधा को प्राप्त कर सकते हैं और जो भी एसओपी राज्य सरकार द्वारा जारी की जाएगी समय समय पर, तो सभी कार्यालयों के द्वारा भी वही एसओपी को फॉलो किया जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद हमें तमाम जानकारी देने के लिए। तो यह थे हमारे साथ RTO के परिवर्तन अधिकारी संदीप सैनी जी, जिनका कहना है कि अब लोगों का है अपने काम जो है ऑनलाइन ही यहाँ पर हो सकते हैं। ऐसे में जो है दलालों के ऊपर एक बड़ी कार्रवाई यहाँ पर की जा सकती है, जहाँ लोगों को जो है दलालों के चक्कर में अब नहीं पड़ना पड़ेगा। ऐसे में कोविड के नियमों का भी ध्यान यहाँ पे काफ़ी रखा जा रहा है। जो सरकार की ओर से, स्वास्थ्य विभाग की ओर से गाइडलाइंस हैं, उनका पालन भी यहाँ पे किया जा रहा है। परिसर में आने वाले जो लोग हैं उनको मास्क, सैनिटाइज़र और दो गज की दूरी का पालन करने के सभी को निर्देश यहाँ पर जारी कर दिए गए हैं। अन्य जानकारी के लिए भी देखते रहें Samay Sakshya. मैं प्रीति रावत, कैमरा पर्सन राजन के साथ।